Good morning students, Target coaching centre पर आपका स्वागत है। आप सभी को ज्ञात होगा, इस बार 2022 से 23 में होने वाली बोर्ड परीक्षा यूपी बोर्ड कक्षा 10 परीक्षा पैटर्न बदल चुका है। नए पैटर्न का मॉडल पेपर विषय गणित का आपके सामने है। हम आप इस, आप इस प्रश्न पत्र को देखेंगे। यह प्रश्न पत्र तीन घंटे पंद्रह मिनट का है, जिसका पूर्णांक सत्तर अंक का है। पंद्रह मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित हैं। सभी प्रश्न अनिवार्य होंगे। प्रश्न पत्र के दो खंड हैं, खंड आ और खंड बा। दो खंड हैं, जिसमें पहला खंड बीस अंक का बहुविकल्पीय प्रश्नों का है। खंड आ जो है वो बीस अंकों का बहुविकल्पीय प्रश्नों का है, जिसके उत्तर आपको ओ एम आर सीट पर देने हैं, जिसके उत्तर आपको ओ एम आर सीट पर देने हैं। ओ एम आर सीट पर जो उत्तर आपने गोला जिसमें ब्लैक काला कर दिया, ना तो उसे आप काट सकते हैं, ना इरेजर से मिटा सकते हैं, ना आप वाइटनर का प्रयोग कर सकते हैं। दूसरा खंड बा जो है उसमें पचास अंक के वर्णनात्मक प्रश्न होंगे, पांच प्रश्न होंगे, जिसमें प्रत्येक प्रश्न के अंक उसके अंक उसके प्रश्न के सम्मुख लिखे हुए होंगे। किस प्रश्न में कितने खंड आपको करने हैं निर्देशों में लिखा हुआ है। देखते हैं खंड आ। खंड आ में बीस प्रश्न हैं। पहला, एक परिमेय संख्या का दशमलव प्रसार होता है, चार ऑप्शन होंगे। सही ऑप्शन कौन सा है वह ऑप्शन आप चुनकर ओ एम आर सीट पर भर सकते हैं। प्रश्न नंबर दो, दूसरा जो प्रश्न है उस प्रश्न में भी चार विकल्प हैं। इस तरह तीसरे में, चौथे में, बीस तक के जो प्रश्न हैं उनमें चार चार उत्तर दिए हुए हैं। सही उत्तर को चुनकर आप ओ एम आर सीट पर गोला काला कर सकते हैं और ओ एम आर सीट पर बॉल पेन का ही प्रयोग करना है, जेल पेन का बिल्कुल प्रयोग नहीं करना है। अगर आप जेल पेन का प्रयोग करते हैं तो उससे आपकी ओ एम आर सीट खराब हो सकती है। खंड बाद वर्णनात्मक है, इसमें ओ एम आर सीट का प्रयोग नहीं होगा। इसमें आप उत्तर पुस्तिका पर अंकों को जितने अंक का प्रश्न है उस हिसाब से या प्रश्नों की गुणवत्ता के आधार पर अपने उत्तर पुस्तिका में इन प्रश्नों को हल कर सकते हैं। पहला प्रश्न सभी खंड करने हैं। पहले प्रश्न में आपको छः प्रश्न दिए हुए हैं, इसके छः पार्ट हैं, आपको छः पार्ट करने आवश्यक हैं। इसके बाद प्रश्न संख्या दो में निर्देश दिया है, निर्देश दिया हुआ है, निम्नलिखित में किन्हीं पांच खंडों को हल कीजिए। पांच खंडों को हल करना है। आपको छह प्रश्न दिए हुए हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। इन छः में से आप कोई से पांच प्रश्न जो आप कर सकते हैं उन्हें आप कर सकते हैं। इसके बाद प्रश्न संख्या तीन, तीसरे प्रश्न में आपको चॉइस दी हुई है, या तो आप ऊपर वाला प्रश्न करें या अथवा में दिया हुआ प्रश्न करें, दोनों में से कोई सा प्रश्न कर सकते हैं। छः नंबर का प्रश्न है। इसके बाद चौथे प्रश्न में भी आपको चॉइस है, दोनों में से कोई सा कर सकते हैं, यह भी छः अंकों का है। इसके बाद प्रश्न नंबर पाँच में भी आपको चॉइस मिली हुई है, यह भी छः अंक का प्रश्न है। इसमें भी आप दोनों में से या तो यह वाला कर सकते हैं या अथवा में प्रश्न दिया हुआ भी कर सकते हैं।